देखो वो आ गया, देखो वो आ गया। Yes people, so finally the news is here. Even though icai ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं रिलीज करी है, हम सबको पता है कि भाई साहब पार्लियामेंट ने अप्रूव कर दिया है। कहीं ना कहीं फर्स्ट ऑफ जुलाई से the new course is expected to be implemented. और इस सब के बीच हम यहाँ पे टेंशन नहीं फैलाएँगे, हम यहाँ पे सर सिर्फ बात करेंगे पॉजिटिविटी की, प्रोडक्टिविटी की, रिजल्ट्स की, कैसे आप इस न्यूज के साथ डील कर सकते हो, चाहे आपका एग्जाम नवंबर 23 में या May 24, what should be your approach. So मेरा नाम है shubham keswani, a chartered accountant by profession and teacher by passion and secured all India rank 8 at the CA final exams. तो इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ how you should approach this news, चाहे आपका एग्जाम नवंबर 23 में या मई 24 में। वीडियो पे लाइक टारगेट रखेंगे सर कितना, 200 लाइक्स का, और मुझे पूरा विश्वास है आप अचीव करा देंगे। तो सर सबसे पहले बात करते हैं उन बच्चों से जिनका नवंबर 23 में एग्जाम है। देखो नाम से ही पता लग रहा है, अगर आपका नवंबर 23 है तो मई 24 से आपको फर्क ही नहीं पड़ना चाहिए। अभी अर्जुन, अभी जो अर्जुन है सर उसको क्या दिखनी चाहिए, उसको मछली की आँख दिखनी चाहिए, और जो मछली की आँख है वो सिर्फ नवंबर 23 है। And let me tell you, जब ये ट्रांजिशन आता है ना नवंबर 23 से मई 24, तो इंस्टीट्यूट चाहेगा कि जितने भी बच्चे हैं नवंबर 23 में दे रहे हैं वो पास कर जाए और उनको मई 24 को ना पर, अ, देखना पड़े। तो मैं आपको बस इतनी सी बात कहूँगा, जुट जाओ, जुट जाओ। जै-, जून का महीना चल रहा है, जून का महीना चल रहा है, जून है, जुलाई है, अगस्त है, सितंबर है, अक्टूबर है, 5 महीने हैं तुम्हारे पास। और ये 5 महीने अगर आपने पूरी शिद्दत से पढ़ाई कर ली, पूरी मेहनत से पढ़ाई कर ली, पूरी मशक्कत कर ली, एक एक दिन को प्लान किया, एक एक दिन के टारगेट्स अचीव करे, तो दोस्त रैंक भी आ सकती है, रैंक भी आ सकती है। रैंक किसकी आती है? इन्हीं कंसिस्टेंट बच्चों की आती है। तो अगर आपका नवंबर 23 एग्जाम है, just go with the flow, just जाओ और धूम मचा दो एंड आप क्लियर कर जाओगे। और जो भी आपने सोचा है, एक ग्रुप देना है, एक ग्रुप की प्रिपरेशन करो, दो ग्रुप देने, दोनों ग्रुप की प्रिपरेशन करो, बट जो भी सोचा है उस पर आँखें बंद करके जुट जाओ। You should not be affected with what is happening in May 24। This will be my clear cut advice to you. Please इस बात को एक्सेप्ट करना, प्लीज इस बात को इंप्लीमेंट करना एंड आपकी जिंदगी सफल हो जाएगी। अब बात आती है सर मई 24 स्टूडेंट्स की। हमने सर कई सारी क्लासेस पहले कर ली है, दो तीन क्लासेस कुछ और पेंडिंग है। किस तरह से हम अमेंडमेंट्स कवर करेंगे, किस तरह से क्या चीजें कवर करेंगे, ये आपकी टेंशन है ही नहीं, ये आपकी टेंशन है ही नहीं। एक बार आपने वो क्लासेस कर ली, एक बार आपने वो क्लासेस ले ली, now it is the duty of your teachers. जैसे कि अगर मैं अपनी बात करूँ, मेरे को पता है, I know about it कि कई बच्चे जिनका मई 24 में एग्जाम है, these people enrolled for my November 23 audit batch. तब मैंने इनको कहा था कि भाई एसेज कर लो, प्रोफेशनल एथिक्स कर लो, ये तो कॉमन ही रहने वाले, इसमें इंस्टीट्यूट कुछ चेंज नहीं करेगा। तो वो अगर पार्ट आपने कर लिया है तो जो भी एडिशनल टॉपिक्स इंस्टीट्यूट लेके आएगा, these amendment videos will be provided in your Google Drive by me. तो आप उसकी टेंशन मत लो, आप उसके बारे में मत घबराओ, मैं आपको वो कवर करा के दूँगा, कोई ऐसा नहीं है। इवन मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ आकाश सर की, बीबी सर की। जो बीबी सर है उनका तो चलो बैच ही कहीं ना कहीं वैसा रहता है, May 24 नवंबर 24 का, तो जो अभी जुलाई में बैच स्टार्ट होगा आप उसको एग्जाम उसके साथ इनिशिएट कर सकते हो। बट आकाश सर के साथ जैसे कि एफआर है, अब एफआर में इंडियस वही के वही रहेंगे, तो जो इंडियस में एडिशनल क्वेश्चंस रहेंगे, जो भी इंस्टीट्यूट एडिशनल इनकॉर्पोरेशंस करता है, I am sure he will provide to his current students. तो उसमें आपको मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत की बात है। But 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 अगर अभी तक आपने अपनी क्लासेस ही नहीं शुरू करी, अगर अभी तक आपने अपनी क्लासेस ही नहीं शुरू करी ये सोच के कि सर May 24 में न्यू सिलेबस आएगा उसके हिसाब से मैं अपनी क्लासेस शुरू करूंगा, तो ये आप गलत कर रहे हो। This is something that you are doing wrong. Please make sure आप अपनी क्लासेस शुरू कर लें और खत्म करने खत्म भी कर लें। यानी आपको एफआर और एसएफएम इन दोनों में से किसी के साथ भी आप स्टार्ट कर सकते हो एंड इन क्लासेस को जल्दी से शुरू करो और एंड करो एंड मेक श्योर इसको आप पूरी शिद्दत से कर रहे हो, because देखो अब आपके पास ना सिर्फ एक साल रह गया है। May 24 के एग्जाम्स भी बस जल्द आने ही वाले हैं और उन एग्जाम्स की प्रिपरेशन आपको फटाफट शुरू कर देनी चाहिए। तो आप एफआर एसएफएम में से कोई भी एक पहले उठाओ और दोनों को सबसे पहले कंप्लीट करो, फिर आपको I think DT IDT कर लेना चाहिए। एंड सर audit को आप एकदम लास्ट में लेना। सर आप बीइंग अ audit फैकल्टी ऐसा क्यों कह रहे हो? यार देखो सिंपल सी बात है, जो आपका audit है being a little theoretical subject on a side, even though we provide revisions ऐसे क्लास के साथ साथ हम करते चलते हैं, बट स्टिल जितना आप उसको नियर टू the exam करोगे उतना आपके लिए शायद से वो बेनिफिशियल रहेगा। तो अगर अभी तक आपने क्लासेस स्टार्ट नहीं करी तो मैं आपको फ्लो बता देता हूं, एफ आर एस एफ एम कर लो, फिर डी टी I D T कर लेना, then you can go ahead with the audit classes. ठीक है, मजा आ जाएगा। Now telling you one more thing, जब भी इस तरह के ट्रांजिशंस आते हैं, जब भी इस तरह के ट्रांजिशंस आते हैं, not everyone is dynamic enough to deal with this transitions. हर बंदा इतना डायनेमिक नहीं होता कि वो इन ट्रांजिशन से डील कर पाए। तो मेरी आपसे बस एक रिक्वेस्ट रहेगी, जो भी मैं आपको गाइडेंस देता जा रहा हूं उसको अच्छे से इंप्लीमेंट करते जाना, हर दिन को प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिवली डील करते रहना और आप अपने टारगेट्स अचीव करते रहना, आप सफल हो जाओगे। ऐसे टाइम पे आपके जैसे समझदार बच्चे ही आगे निकलते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, ऐसे टाइम पे आपके जैसे समझदार बच्चे ही आगे निकलते हैं, आपके जैसे बच्चे ही बढ़िया बढ़िया रैंक्स लेके आएंगे इस न्यू कोर्स में। So just make sure you are there on your targets. जो भी नया मटेरियल आएगा, जो भी अमेंडमेंट्स आएंगी, जो भी चीजें होंगी, we teachers are there to support you. आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है। बट यस, एक चीज जो आपको करने की जरूरत है, just support yourself, just take good decisions for yourself every day, maintain a healthy lifestyle, maintain a productive lifestyle, and yes, you will be able to achieve your targets. I hope इस वीडियो से आपको कहीं ना कहीं क्लैरिटी मिली कि आपने क्या सोच रखनी है, because अगर सोच सही होती है तो एक्शन सही होते हैं और एक्शन सही होते हैं तो रिजल्ट्स भी आते ही हैं। और यस, यूं ही खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहिए, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Wish you the best, have a awesome day ahead. हमें राही audit के फिर मिलेंगे चलते चलते। हाँ, वीडियो को लाइक नहीं किया तो do like it and yes, stay subscribe for more such videos. Have a great day.